दोस्तों, प्लेन उड़ाते वक्त पायलट्स को सबसे ज़्यादा डर तब लगता है जब या तो वो लैंडिंग कर रहे हों या फिर टेक ऑफ कर रहे हों। लेकिन इस दुनिया में कई ऐसे dangerous airports भी हैं जहां पर किसी प्लेन को लैंड कराना किसी चैलेंज से कम नहीं है। तो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में जानेंगे कुछ ऐसे ही dangerous airports के बारे में। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करने के साथ नोटिफिकेशन बेल दबाना ना भूलें। मेरा नाम है प्रकाश और आप देख रहे हैं maratha blogger. चलिए शुरू करते हैं। Number 1, Gibraltar airport. ये एयरपोर्ट देखने में बिल्कुल आम एयरपोर्ट की तरह दिखता है, लेकिन अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपको इस एयरपोर्ट के रनवे पर एक सड़क नज़र आ जाएगी। जब यहाँ पर प्लेन लैंडिंग के लिए आता है तो यहाँ पर भी ट्रेन क्रॉसिंग की तरह बैरिकेड वाहनों के लिए बंद कर दिए जाते हैं। प्लेन्स की सफलतापूर्वक लैंडिंग के बाद ही इन बैरिकेड्स को बाद में वाहनों के लिए खोल दिया जाता है। ऐसे में यहाँ पर पायलट्स के लिए प्लेन की लैंडिंग काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड हो जाती है। Number 2, Juliana International Airport. ये एयरपोर्ट सेंट मार्टिन आइलैंड पर स्थित दुनिया में अभी तक के सबसे खतरनाक एयरपोर्ट्स में से एक है, क्योंकि ये माहो बीच के बेहद क्लोज है, जहाँ पे प्लेन्स को लैंड करने के लिए माहो बीच के एकदम करीब आना पड़ता है, जिसकी वजह से इस बीच पर आए हुए लोग इस खास नज़ारे का मज़ा ले पाते हैं। इस बीच पर प्लेन लैंडिंग के वक्त इतना क्लोज हो जाता है कि कई बार प्लेन लोगों के सर को छूकर निकल जाता है। इतना क्लोज होने की वजह से कई बार ऐसा भी हो जाता है कि प्लेन से निकलने वाले इंजन टर्बुलेंस के कारण कई बार लोग हवा में ही उड़ जाते हैं। इसलिए ये एयरपोर्ट दुनिया के सबसे खतरनाक एयरपोर्ट्स में से एक है। Number 3, Masters Walk International Airport. ये एयरपोर्ट ग्रीनलैंड में स्थित बर्फीले रेगिस्तान में पहाड़ों की नदियों के बीच में मौजूद है, जहां पर अक्सर तेज़ ठंडी ठंडी हवाएं चलती रहती हैं। तेज़ हवाएं चलने के कारण इस एयरपोर्ट पर पायलट्स को प्लेन को सफलतापूर्वक लैंड कराने के लिए काफ़ी एयर टर्बुलेंस का सामना करना पड़ता है, जिसकी वजह से प्लेन कई बार हवा में ही तेज़ी से डगमगाने लगता है। इसलिए यहाँ पर सिर्फ प्रोफेशनल पायलट्स को ही प्लेन को लैंड कराने की अनुमति मिली हुई है। 2010 में हिस्ट्री चैनल ने इस एयरपोर्ट का सबसे खतरनाक एयरपोर्ट होने का दावा किया था। Number 4, World Lukla Airport. ये एयरपोर्ट नेपाल में मौजूद है और ये हिमालयस पर 9500 फीट की ऊंचाई पर बना हुआ है। और ये एयरपोर्ट दुनिया का ऐसा इकलौता एयरपोर्ट है जहां पर कोई भी ATC यानी एयर ट्रैफिक कंट्रोलर नहीं है। पायलट्स को यहां अपनी मर्जी से ही प्लेन को लैंड कराना पड़ता है। इस एयरपोर्ट की एक और ख़ास बात यह है कि इस एयरपोर्ट का दूसरा छोर पूरी तरह से बंद है, इसलिए पायलट्स को टेक ऑफ करते वक्त प्लेन को 360 डिग्री घुमाना पड़ता है। इसलिए ये airport world most extreme airports में भी अपना नाम दर्ज करा चुका है।
Number 5, the kingdom of Lesotho. Technically इसे एयरपोर्ट नहीं कहा जा सकता, लेकिन पर क्योंकि यहाँ पर रनवे मौजूद है और ये दिखने में किसी एयरपोर्ट की तरह ही लगता है, असल में ये एयरपोर्ट 1900 फीट की ऊंचाई पर मौजूद है और इसका रनवे सिर्फ 1300 मीटर तक का ही है, यानी दुनिया का सबसे छोटा रनवे वाला एयरपोर्ट कहना सही रहेगा। एक तो ये एयरपोर्ट 1900 फीट की ऊंचाई पर मौजूद है और इसका रनवे भी कुल 1300 मीटर तक का ही है, इसलिए 2009 में इस एयरपोर्ट को एयर ट्रैवल के लिए पूरी तरह से बैन कर दिया गया था। Number 6, Courchevel Mountain Airport. ये एयरपोर्ट फ्रांस की शिवेल माउंटेन पर स्थित है। इस एयरपोर्ट का रनवे भी बेहद छोटा है और इतना ही नहीं, इस एयरपोर्ट का रनवे 18.5 डिग्री तक झुका हुआ है और इसके साथ ही इस एयरपोर्ट पर हद से ज़्यादा फॉग भी मौजूद है, जिसकी वजह से यहाँ पर नेविगेशन सिस्टम्स भी काम नहीं करते। और साथ ही इस एयरपोर्ट पर प्लेन्स को लैंड कराने के बाद प्लेन्स को पार्क करने के लिए भी काफ़ी सीमित जगह मौजूद है, इसलिए ये एयरपोर्ट भी दुनिया के सबसे dangerous airports में शुमार है। Number 7, Thanh company international airport. ये एयरपोर्ट हंडोरस में स्थित है और इस एयरपोर्ट पर पायलट्स को प्लेन को लैंड कराने के लिए प्लेन को 45 डिग्री तक का कर्व लेना पड़ता है, जिसके बाद प्लेन सफलतापूर्वक रनवे तक पहुंच पाता है। असल में इसकी वजह है क्योंकि ये एयरपोर्ट कई माउंटेन रेंजेस को पार करने के बाद ही दिखाई देता है, जिसकी वजह से इस एयरपोर्ट पर प्लेन्स सीधे रास्ते से नहीं पहुंच पाता और सिर्फ गिने चुने पायलट्स को ही यहाँ पर प्लेन को लैंड कराने के लिए लाइसेंस इशू किया जाता है। Number 8, the airport of Saint Barthelemy Island, Caribbean islands. दोस्तों, आपने कई बार इंसानों को तो डाइव लगाते देखा होगा, लेकिन कभी आपने किसी प्लेन को डाइव लगाकर रनवे पर आते हुए देखा है? ये नज़ारा आपको कैरेबियन आइलैंड्स के इस एयरपोर्ट पे देखने को मिल सकता है, क्योंकि इस एयरपोर्ट पर रनवे काफ़ी नीचे की तरफ है, जिसकी वजह से प्लेन को पहली बार हल्की डाइव लगानी पड़ती है, फिर जाके प्लेन रनवे तक पहुंच पाता है। जो पायलट्स पहली बार यहां पर प्लेन को लैंड कराने की कोशिश करते हैं, उनका हाल कुछ ऐसा देखने को मिलता है। Number 9, Paro airport, the kingdom of Bhutan. इस एयरपोर्ट को अभी तक का सबसे डेंजरस एयरपोर्ट कहा गया है, क्योंकि ये airport world most extreme airports की सूची में सबसे ऊपर है, क्योंकि ये एयरपोर्ट हिमालयन रेंज की ब्लू वैली में मौजूद है, जहां पर पायलट्स को प्लेन को यहां तक पहुंचाने के लिए तरह तरह के स्पायरल टर्न्स लेने पड़ते हैं, जब जाकर प्लेन यहां पर सफलतापूर्वक पहुंच पाता है। कुछ चुनिंदा पायलट्स को ही यहां पर प्लेन लैंड कराने के लिए लाइसेंस और परमिशन मिलती है। प्लेन्स को यहां पर सिर्फ दिन के समय में ही लैंड कराया जा सकता है।
तो दोस्तों, आपको कौन सा एयरपोर्ट सबसे खतरनाक लगता है, हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए और इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय। अगर आपका कोई सुझाव या सवाल हो तो आप हमसे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो करके पूछ सकते हैं। धन्यवाद। Link in the description.